दोस्तों, cricket फैंस की भारी डिमांड पर आज Sri Lanka के खिलाफ आखिरी वनडे मैच में Suryakumar Yadav को खिलाया गया, लेकिन क्या फेयर चांस दिया गया? मुझे लगता है कि Suryakumar Yadav के साथ नाइंसाफी की गई। Suryakumar Yadav आज के मैच में सिर्फ चार रन बना पाए, लेकिन क्यों मैं कहता हूं कि फेयर चांस नहीं दिया गया? क्योंकि Suryakumar Yadav को मैदान पर आना चाहिए था भारतीय पारी के चौंतीसवें ओवर में, जब शुभमन गिल आउट हुए, क्योंकि दो विकेट गिरे थे टीम इंडिया के और दो सौ छब्बीस रन स्कोर कार्ड पर थे। तो वहां पर अमूमन ये होता है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसको समझना। अमूमन ज्यादातर टीमें ये करती हैं कि अगर आपके कम विकेट गिरे हैं और आप अच्छी पोजीशन में हैं तो और ज्यादा स्कोर को गति देने के लिए आप अपने सबसे आक्रामक बल्लेबाज को भेजते हैं, तो वहां पर Suryakumar Yadav को चांस मिलना चाहिए था। और चूंकि भारतीय टीम दोनों मैच जीत चुकी थी तो और Suryakumar Yadav को इस मैच में चांस देने के लिए ही खिलाया गया था। तो जिस बल्लेबाज को आप चांस दे रहे हैं उसको कम से कम सोलह ओवर तो बल्लेबाजी करने को मिलनी चाहिए। यानी शुभमन गिल के आउट होने के बाद अगर Suryakumar Yadav मैदान पर आते तो सोलह ओवर बल्लेबाजी करने को मिलती, वहां पर चांस नहीं दिया गया। उसके बाद जब श्रेयस अय्यर आउट हुए तो निश्चित तौर पर Suryakumar Yadav का आना बनता था, उसमें तो कोई संदेह ही नहीं है। वहां पर तो अगर दो ऑप्शन है आपके पास, केएल राहुल और Suryakumar Yadav, तो कौन बल्लेबाज ज्यादा धुलाई कर सकता है गेंदबाजों की? निश्चित तौर पर Suryakumar Yadav. वहां पर भी आपने केएल राहुल को भेज दिया। फिर Suryakumar Yadav को अगर आपको भेजना नहीं था, अगर टीम मैनेजमेंट को लगता था कि Suryakumar Yadav को थोड़े ज्यादा ओवर मिलने चाहिए, तो फिर उनचासवें ओवर में भी भेजने की क्या जरूरत थी? जब पारी की बारह तेरह गेंदें बाकी थी तो तब भी भेजने की क्या जरूरत थी Suryakumar Yadav को? तब उन्हें भेजा गया और Suryakumar Yadav के पास एक ही ऑप्शन था आर पार का, या तो छक्के मारो या आउट हो जाओ, और Suryakumar Yadav out हो गए। अब स्कोर कार्ड में तो यही लगेगा कि यार Suryakumar Yadav ने चार रन बनाए, बाकी बल्लेबाजों का अच्छा प्रदर्शन था इस सीरीज में, तो आगे भी ए टीम में Suryakumar Yadav को शायद ना खिलाया जाए। लेकिन मुझे समझ नहीं आया कि आज Suryakumar Yadav को चौंतीसवें ओवर में क्यों नहीं भेजा गया। ये कोई ऐसी डिमांड नहीं है कि किसी क्रेजी फैन की डिमांड है, बल्कि cricket की जो भी समझ रखते हैं, अमूमन जो लगातार मैच देखते हैं, वो ऐसा देखते हैं कि पावर हिटर को मजबूत पोजीशन में भेजा जाता है अगर आपके कम विकेट गिरे हैं, और कम से कम उस मैच में तो जरूर अगर कोई खिलाड़ी बदलाव के तौर पर आया है तो उसको ज्यादा चांस दिया जाता है जब आप मजबूत पोजीशन में हो। उसके बावजूद Suryakumar Yadav को मुझे लगता है कि इस मैच में फेयर चांस नहीं दिया गया और इसी वजह से Suryakumar Yadav जल्दबाजी में आउट हो गए। और मुझे एक बात और लगी कि जब सूर्या मैदान पर आए तो cricket फैंस किस तरह सूर्या सूर्या चिल्लाने लगे, तो कम से कम सूर्या ना सही, जो लोग टिकट खरीदकर मैच देखने आए हैं उनका दिन आप बना सकते थे Suryakumar Yadav को थोड़ा ऊपर भेजकर, और आपके पास ऐसा ऑप्शन भी था।
और आज मुझे Suryakumar Yadav की बॉडी लैंग्वेज भी थोड़ी सी ठीक नहीं लगी। हम अमूमन चहकते हुए आते हैं Suryakumar Yadav, मुस्कुराते हुए आते हैं, लेकिन आज मुझे ऐसा मैदान पर नहीं लगा। सूर्या जितनी देर क्रीज पर रहे मुझे थोड़ा सा डिस्टर्ब दिखाई दिए, थोड़ा उदास दिखाई दिए, शायद इस वजह से हूं कि ज्यादा ओवर बल्लेबाजी करने को नहीं मिले। आप Suryakumar Yadav को ऊपर ना भेजने पर बैटिंग क्रम में क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। साथ ही हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें। नमस्कार।